ओम श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय। भगवान अपने भक्त की रक्षा कैसे करते हैं, इस कहानी से स्पष्ट होता है, क्योंकि हर समय हर युग में भगवान अपने भक्त की रक्षा किए हैं। भगवान अगर रक्षा न करें तो भक्त की साधना, भक्त की भक्ति आगे बढ़ ही नहीं पाएगी और भक्त को विश्वास भी नहीं होगा। एक जगह बहुत ही सुंदर प्रेरणादायक लिखा भी गया है कि जहाँ भगत मेरो पग धरे तहाँ धरूं मैं हाथ, पाछा लागा सदा फिरूं कबहु न छाड़ूं साथ। भगवान कहते हैं जहाँ भक्त मेरा पैर रखता है, अनन्य भक्त, वहाँ मैं अपना हाथ रख देता हूँ ताकि मेरे भगत को कष्ट न हो। लेकिन अगर आप सच्चे दिल से भक्ति करेंगे तो, बहुत से लोग कहते हैं महाराज भक्त को तो ज़्यादा कष्ट होता है और पापी लोग तो मौज करते हैं। वास्तव में जब आप भक्ति की प्रथम सीढ़ी पर चढ़ेंगे तो भगवान थोड़ा सा कष्ट दे करके अपने भक्त की परीक्षा ले जांचते हैं कि ये मेरा भक्ति करेगा कि भाग जाएगा। अगर आप उस कष्ट को सहते हुए भक्ति पथ में लगे रह जाते हैं तो फिर आगे तो ना हंसना है ना रोना है, दोनों से स्थिति से परमात्मा उपराम कर देते हैं। दुनिया जिसे कहते हैं माटी का खिलौना है, हाँ, ना हंसना है ना रोना है। तो <clears throat> इसलिए भगवान अपने भक्त की सदैव रक्षा करते हैं। आइए एक कहानी जो प्रेरक है महाभारत की, उससे हम लोग समझते हैं कि किस तरह से भगवान अपने भक्त की रक्षा करते हैं। अर्जुन का आप लोगों ने नाम सुना ही होगा, भगवान श्री कृष्ण का अनन्य भक्त, लेकिन कहीं-कहीं ऐसी प्रतिज्ञा कर बैठता था कि भगवान अगर उसमें हस्तक्षेप न करें, रक्षा न करें, तो फिर वो उससे उबर भी नहीं सकता था। या यूं ही समझ लें आप के पूरा महाभारत में अगर भगवान कृष्ण न होते तो अर्जुन जिंदा भी न बचता, युद्ध जीतने की तो बात ही दूर गई। जब अर्जुन के पुत्र अभिमन्यु को कौरवों ने, सभी महारथियों ने मिलकर के मार दिया घेर करके रण क्षेत्र में, तो अर्जुन आया पुत्र वियोग में व्याकुल हो गया। पुत्र मोह बहुत बड़ा मोह होता है। और कहा कि इस मेरे पुत्र के मृत्यु का कारण जयद्रथ है और जयद्रथ को भगवान कल शाम तक नहीं मार लूंगा तो मैं ही मर जाऊंगा, चितारोहण कर लूंगा। जब मेरा पुत्र ही जिंदा नहीं रहेगा तो फिर मैं क्या करूंगा जिंदा रहकर। भगवान ने भी दुख था इसलिए कुछ हाँ में हाँ मिलाया। उसके बाद भगवान कहे, अर्जुन ठीक है, दुख तो मुझे भी है, मेरा भी शिष्य था अभिमन्यु, इस पर इन आतताइयों ने अत्याचार किया है, इस बालक का दोष भी क्या था, सात सात महारथियों ने मिलकर के मारा है, लेकिन प्रतिज्ञा थोड़ा तुमने गलत कर लिया, प्रतिज्ञा कुछ दूसरी कर लो। बोले नहीं प्रभु, अब तो मैं प्रतिज्ञा कर चुका हूं। बोले प्रतिज्ञा बदली जा सकती है, विचार कर लो। बोले नहीं केशव, कल या तो मैं या तो जयद्रथ। बस अर्जुन वहां से उठा, शिविर में चला गया। शिविर में जब गया, इधर कौरव पक्ष की भी सेनाएं सब शिविर में गई। दुर्योधन और शकुनी खूब खुश हो गए। शकुनी ने कहा, भांजे हम लोग तो युद्ध जीत गए। दुर्योधन ने कहा कैसे? बोले अर्जुन ने प्रतिज्ञा कर ली और अर्जुन वचन का बहुत ही पक्का है, और अगर वो कल जयद्रथ को नहीं मार पाया तो जल जाएगा, इसलिए ऐसा उपाय करो कि जयद्रथ को हम लोग दूर भेज दें और ताकि वहां तक पहुंचते पहुंचते शाम हो जाए, और जब शाम हो जाएगा तो अर्जुन मार नहीं पाएगा जयद्रथ को, तो इसलिए बढ़िया रहेगा, हम लोग तो युद्ध जीत गए। शकुनी की बात सुनकर दुर्योधन ने कहा कि बहुत बढ़िया आपने कहा मामा श्री। सुबह में इसी तरह से योजना उन लोगों ने बनाया, सारे योद्धाओं को अर्जुन के पीछे लगा दिया, जयद्रथ को बहुत दूर मैदान में भेज दिया ताकि अर्जुन को संघर्ष करते करते वहां पहुंचते पहुंचते शाम हो जाए। भगवान श्री कृष्ण भी रथ हाँकना चालू किए, कुछ दूर रथ गया, बोले अर्जुन तुम्हारे घोड़े आज थक गए, अब इनको मालिश करो। अर्जुन ने कहा भगवान रोज ये घोड़े नहीं थकते थे, आज मैंने प्रतिज्ञा किया नहीं मार पाऊंगा तो शाम तक मरना पड़ेगा, आज ही ये घोड़े थकने थे। भगवान ने कहा प्रवचन बाद में करना, पहले घोड़ों को मालिश करो, नहीं तो शाम यही हो जाएगा। अर्जुन खूब घोड़ों को नहलाया धुलाया, मालिश किया, फिर घोड़े तैयार हुए, फिर भगवान बैठे, फिर थोड़ी दूर बाद जाके कहे देखो घोड़े को प्यास लगी, वहीं पर बाण मारा और पानी निकलने लगा। जैसे ये कोई आश्चर्य वाली बात नहीं है, आज भी समरसेबुल से बोर करके लोग पानी निकालते हैं जहाँ तहाँ। तो उस समय बाण वगैरह में इतनी शक्तियाँ रहती थी कि वो जमीन को छेद के पानी निकल जाता था। तो पानी से घोड़ों को पिलाया, उसके बाद फिर घोड़े चल दिए। फिर युद्ध होने लगा। दो तीन बजा तो भगवान ने देखा कि जयद्रथ तो बहुत दूर है, सूर्यास्त होने को नजदीक है, वहाँ हम लोग पहुँच नहीं पाएंगे। तो सूर्य भगवान को बदली से ढक दिया भगवान ने। और उसके बाद जैसे ही सूर्यास्त दिखने लगा तो शकुनी वगैरह खूब खुश हुए, कौरवों में खुशी की लहर आ गई, पांडवों में शोक की लहर आ गई, क्योंकि अर्जुन के मर जाने का मतलब महाभारत युद्ध हार जाना, क्योंकि उसके बाद तो कोई योद्धा था ही नहीं जो महाभारत को जिता दे। जयद्रथ तक खबर पहुंच गई। शकुनी कहा, जयद्रथ, शत्रु को मरते हुए देख करके, अगल बगल आपका जब पड़ोसी हो, घर में आग लग जाए उसके तो बड़ा खुशी आता है, उसको कोई दुख हो जाए तो कहेगा कि आह हमरा ऐसे कल के देखो, बहुत खुशी होता है शत्रु को लब दुखी लोग देखता है तो। तो दुर्योधन दुर्योधन और शकुनी ने कहा, देखो तुम्हारा शत्रु जयद्रथ अब चितारोहण करेगा, सूर्यास्त हो गया, इसलिए घोड़ा पर बैठ के तेजी से तुम आ जाओ और आके सामने खड़ा होकर के देखो। जयद्रथ भी अपना तेजी से घोड़ा पर बैठा। इधर भगवान ने जयद्रथ की मृत्यु का कारण पता किया कि मरेगा कैसे, तो उसके पिताजी एक ऋषि थे, उन्होंने ऐसा आशीर्वाद दे रखा था कि जब तक मैं नहीं कहूँ तब तक तुम्हारा मृत्यु न हो, और अगर तुम्हारा सर काट के जो धरती पर गिराएगा उसके सात टुकड़े हो जाएंगे। तो भला बताइए कि अगर अर्जुन मारता, उसका सर कट के धरती पर गिरता, तो पिता के आशीर्वाद से अर्जुन सात टुकड़ा हो जाता, और उधर पिताजी उसके कहते नहीं तो जयद्रथ मरता नहीं। भगवान ने ऐसी व्यवस्था बनाई अर्जुन के सामने जब जयद्रथ आके खड़ा हो गया तो भगवान ने कहा कि अर्जुन देखो, जयद्रथ खड़ा है सामने, अब चिता पर तुम बैठ ही गए हो, चिता सज गई, लेकिन वीर आसन में हाथ में धनुष चढ़ा करके और जयद्रथ की तरफ निशाना साध करके और तब चितारोहण करो।
शकुनी कहा कि देखो बेचारा अर्जुन मर रहा है, फिर भी कृष्ण ज्ञान दे रहा है। अर्जुन कहा प्रभु मन ही मन के मरेंगे तो मरने जा रहे हैं, चाहे वीरासन से मरें या चाहे चिता पर लेट के मरें, मरना तो अभी है ही है। बोले नहीं, जैसे मैं कह रहा हूं वैसे मरो। जब बाण तान लिया तब भगवान ने बदली को धीरे से इशारा किया, हट गई। भगवान तो कुछ भी कर सकते हैं, उनके भ्रिकुट विलास से प्रलय हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो ये आश्चर्य करने की बात नहीं है। भगवान ने कहा देखो वो रहा सूर्य और वो रहा तुम्हारा दुश्मन जयद्रथ, ऐसा बाण से मारो कि उसी बाण पर सर टंगा हुआ जाए और उसके पिता के गोद में गिर जाए। और जब सर देखेगा तो उठा के पटक देगा, बोले जाओ मर जाओ। वो तो देखेगा नहीं कि मेरे बेटवा का है कि किसका है। और जैसे ही वो पटकेगा तो धरती पर उसके द्वारा सर पटका जाएगा, न कि अर्जुन के द्वारा। तब वो भी उसके सात टुकड़े हो जाएंगे और एक पिता कह भी देगा पुत्र को मर जाओ। वहीं अर्जुन ने किया तो जयद्रथ मर गया। भगवान ने अपने भक्त की रक्षा कर ली। लेकिन अर्जुन बहुत प्रेम करता था अपने पुत्र अभिमन्यु से, तो भगवान मन बहलाने के लिए मौरध्वज के पास घुमाते घुमाते चले गए अर्जुन को लेकर के। भाई आज भी घर द्वार में कोई किसी के यहाँ मर और जाता है, दस दिन बीस दिन लगता है नॉर्मल सामान्य होने में। तो अर्जुन तो बहुत अभिमन्यु से प्रेम करता था, तो भगवान चले गए घुमाने, एक शेर ले लिए, अपने चले गए, ब्राह्मण का वेश बना लिए। अर्जुन भी चेला बन गया। वहां गए तो मौरध्वज पति पत्नी बहुत भक्त थे। तो भगवान गए, बोले भाई भिक्षा कराओ। तो उसने कहा कि ठीक है भगवान, जो आदेश हो हम लोग खिलाते हैं। बोले नहीं, पहले मेरा शेर खाएगा। तो बोले ठीक है, शेर के लिए मांस भी मंगा देते हैं प्रभु। बोले ये मांस शेर नहीं खाता है, ताजा मांस दो, वो भी अपना बच्चा का काट के दो, तब खाएगा। तो एक ही पुत्र जिससे वह भी बहुत प्रेम करता था, जैसे अभिमन्यु से प्रेम करता था अर्जुन, वैसे मौरध्वज अपने पुत्र ताम्रध्वज से। आरा हीरे छपरा हिले बलिया हिले ला, तोहार लचकेली कमरिया सारा दुनिया हिलेला। जब पति पत्नी आरा कोई भी दो व्यक्ति पकड़ के चलाता है, तो इस गाना को हम लोगों ने समझ लिया, ये बाहर वाला आरा और यूपी वाला बलिया और कोई औरत का कमर, ऐसा हम लोगों ने समझ लिया, इसका गलत अर्थ लगा लिया। लेकिन इसका अर्थ यह है कि एक तरफ मौरध्वज और एक तरफ उनकी पत्नी जब अपने पुत्र के सर के बीचों बीच आरा रखी आरा जिस आरा मशीन पे आप लोग लकड़ी काटने जाते हैं ना, कटाने, तो आरा से लकड़ी कटता है, आरी से आप लोग कोई प्लाई बोर्ड काटते हैं, तो आरा रख के जैसे ही आरा हिले, जैसे ही आरा हिला एक बार तो बलिया हिलेला। बलिया माने बड़े बड़े बलवान का करेजा हिल गया, अर्जुन का करेजा हिल गया, कृष्ण भगवान का करेजा हिल गया कि बताओ ये कैसा भक्त है। जो भी सुना, जैसे आज आप लोग कोई पेपर में टीवी में न्यूज देखते हैं तो कहते हैं बाप रे करेजा हिल गया न्यूज देख करके। तो जो जो भी लोग सुना करे अपन बेटवा के काट के दे दिया शेर को, उसका बड़े बड़े बलिया का, बलवानों का करेजा हिल गया। और तोहार लचके ली कमरिया, जब आरा लोग ऐसे हाथ से चलाता है तो कमर यहाँ लचकता है, तो सारी दुनिया हिलेला। सब पूरा दुनिया में तहलका मच गया कि मौरध्वज नाम के ऐसे भक्त थे जो भगवान कृष्ण के कहने पर अपने पुत्र को भी काट के शेर को खिला दिया। शेर खा गया, उधर जाके बैठ गया। भगवान कृष्ण कहे अब भगत थाली लगाओ, तो एक अर्जुन एक अपने, दो पति पत्नी, और भगवान ने कहा पांच थाली लगाओ। तो एक बार भी क्वेश्चन नहीं किया मौरध्वज के प्रभु हम लोग चार आदमी हैं, आप पांच थाली क्यों लगा रहे हैं। पांच थाली लग करके तैयार हो गया। उसके बाद भगवान ने कहा अपन बेटवा को बुलाओ। नाम लेके ताम्रध्वज ताम्रध्वज करके चिल्लाया तो छुमुक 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 आ गया ताम्रध्वज। भगवान के लिए कुछ भी असंभव नहीं। बहुत से बुद्धिजीवी बुद्धिजीवी कहेंगे भाई ये सब कहानी है, इसी तरह है, ऐसा कुछ नहीं। तमाम ऐतिहासिक घटनाएं या आज भी ऐसी घटनाएं घटित होती हैं, जैसे सुनामी आई थी, बड़े बड़े लोग मर गए बाहर में, 2002 चाहे सन 2000 में आई थी, लेकिन एक छोटा सा बच्चा 20 फीट नीचे मलबा में दबा था और 15 दिन बाद जब मलबा हटा तो बिल्कुल जिंदा था। तो इसलिए भगवान के नज़र में कोई भी आश्चर्य नहीं, ऐसा मत समझिए कि उस शेर खा गया तो फिर कैसे जिंदा हो गया होगा। तो आके बैठ करके खाने लगा। अब अर्जुन का खोपड़ा सनक गया। वो तो अर्जुन को ही भगवान केवल दिखाने के लिए ले गए थे, वो लीला कर रहे थे। अर्जुन अब वहां कैसे लड़े, सब जान जाएगा कि कृष्ण है या अर्जुन है। मन ही मन उसको खाना तो अच्छा नहीं लग रहा था। कहा भला बताओ हमर बेटवा तो वहीं पर मरल मरल पड़ल था, ये चाहते तो ऐसे कर देते तो जिंदा हो जाता, और एकर बेटवा तो शेर खा गया और फिर भी कह रहे हैं कि आ जाओ तो आ गया। अब बाहर निकले तो इनसे पूछते हैं। तो बाहर जैसे ही खाओ करके भगवान निकले तो अर्जुन सनक गया, बोला ये बताइए आप भक्तों में भी दुनेती करते हैं, हमर बेटवा का लाश वहीं पड़ा हुआ था, आप चाहते तो जिंदा कर देते, लेकिन इसके बेटा को जिंदा कर दिए और मेरे बेटा को आपने जिंदा नहीं किया। भगवान ने कहा कि तुम तो मेरी आज्ञा का पालन नहीं किया, इसको तो मैं जितना आज्ञा देता गया ये करता गया। मैंने कहा काट दो तो काट दिया, मैंने कहा थाली लगाओ तो थाली लगा दिया, मैंने कहा कि नाम धर के बुलाओ तो नाम धर के बुला दिया। एक बार भी काउंटर क्वेश्चन इसने नहीं किया और तुम थे कि मेरी बात मान ही नहीं रहे थे। भगवान कहते हैं कि जो मेरा आज्ञा का पालन करता है वही भक्त है। रामचरितमानस में भी गोस्वामी जी लिखे हैं कि सोई मम प्रियतम सोई, सोई सेवक मम प्रियतम सोई, मम अनुशासन माने जोई। वही मेरा सेवक है, वही मेरा प्रियतम है जो मेरी आज्ञा का पालन करे। अर्जुन तुम तो आज्ञा का पालन किया ही नहीं, तुम तो कहा कि नहीं केशव कल तक मार नहीं लूंगा, तब तक चैन से नहीं रहूंगा, या तो मर जाऊंगा या तो ये मरेगा। तुम क्षत्रिय स्वभाव में आकर के प्रतिज्ञा कर लिया और ये भगत मेरी आज्ञा का पालन करता रहा। कहा हाँ केशव गलती तो मेरी ही है, आपकी क्या गलती, आप तो मना कर रहे थे। अच्छा छोड़िए, जो हुआ सो हुआ, एक बार मेरे पुत्र को क्या आप दिखा सकते हैं? बोले हाँ इतना कर सकता हूँ, कहाँ पर है चलो दिखा दे। तो भगवान साथे अर्जुन को लेके वैकुंठ में गए, क्योंकि भगवान कृष्ण का भक्त था अभिमन्यु, तो वैकुंठ लोक गया था, वीर गति को प्राप्त हुआ था। भगवान गए तो अर्जुन भी गया। अर्जुन देखते दौड़ पड़ा, हाय बेटवा हाय बेटवा, इतना ममता में था उसके प्रति। रात दिन देखते हैं घर में बेटा पतो गाली देते रहता है, आज्ञा का उल्लंघन करते रहता है, फिर भी पुत्र मोह ऐसा प्रबल है कि माई बाप मरते दम तक बाल बच्चा से प्यार करते हैं, उसके हित भलाई का चाहते हैं। अर्जुन देखा था एकदम दौड़ते हुए। अभिमन्यु का ही कौन पागल आ गया है, मेंटल, ये हाय बेटवा हाय बेटवा, ये वैकुंठ में कौन चिल्ला रहा है। तब अर्जुन सोचा कि सात सात लोग मिलके मारे हैं, हो सकता है दिमाग कुछ क्रेक हो गया होगा, तो माई का नाम लेंगे तब पहचान लेगा। तो सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु, सुभद्रा पुत्र अभिमन्यु लगा चिल्लाने। तब अभिमन्यु बहुत जोर से बिगड़ा, बोला देखिए न मैं तो सुभद्रा पुत्र हूं न तो अर्जुन पुत्र हूं, सात जन्म से तो मैं आपका बाप था, एक जन्म में आप मेरे बाप बन गए और हाय बेटवा हाय बेटवा चिल्ला रहे हैं। वास्तव में जो जितने भी रिश्ते नाते आप देख रहे हैं संसार में, कोई किसी का बेटा बना है, कोई किसी का पत्नी बना है, कोई किसी का दुश्मन बना है, कोई किसी का दोस्त बना है, ये संस्कारों पर आधारित है। ये कई जन्म का संस्कार रहता है, वो अटैच होता है। तो ऐसा मत समझिए कि जो आपका इस जन्म में बेटा है वो उस जन्म में भी बेटा रहा होगा, हो सकता है उस जन्म में वो बाप रहा।
क्योंकि ये शरीर के रिश्ते तो संस्कारों पर आधारित हैं। जैसा जिसका संस्कार रहता है, कर्जों का दबाव कर्जा का रहता है वो। तो अर्जुन ने कहा कि न मैं आपका पुत्र हूँ, न सुभद्रा पुत्र हूँ, मैं भगवान कृष्ण की कृपा से यहाँ तक पहुँच गया। आप भी भगवान कृष्ण की शरण में हैं। हाय बेटा, हाय बेटी, छोड़ करके उनका भजन करिए, उनके आज्ञा का पालन करिए, तो आपका भी कल्याण हो जाएगा। तो अर्जुन का पुत्र मोह वहीं से छूट गया और अर्जुन फिर से भगवान कृष्ण के आज्ञा का पालन करते हुए अपना जीवन व्यतीत करने लगा। फिर अर्जुन भी वैकुंठ को प्राप्त हुआ। इसलिए भगवान अपने भक्त की रक्षा पग पग करते हैं और भगवान चाहेंगे तभी भक्ति पार लगेगी। आदमी के बदौलत कोई चाह ले कि हम चाह करके करें तो ऐसा नहीं हो सकता। बोलिए श्री सदगुरुदेव भगवान की जय।